सरदार बल्लब भाई पटेल की जैंती के आउसर पर सपाईयों ने शनिवार को जिलाध्यष नगीना साहनी के नेत्रित में गोल घर काली मंदिर इसती सरदार पटेल की परतिवापा मालियार पर किया और उन्हें शरत धानली अर्पित की जिसके समद में समाजवादी पार्टी के जिलाध्यष नगीना पर साहनी ने बताया कि सरदार बल्लब भाई पटेल अच्छे व्यक्तित के धनी और महान सोतंता सेनानी थे सर्दार बल्लब भाई पटेल भारती राजनीत के महा पुरुष थे जिने भारत रतन से नवादा गया था इनका जन 1875 में गुजरात में हुआ था वे देश के पर्थम गिरह मंत्री थे उन्होंने देश को हमेशा जोडने का काम किया है वह भारत की एकता और अखंटा के सूतरदार थे उनकी जैनती पर सफाकार करता संकल्प लेते हैं क्यों उनके बताये गए मारगों पर चल कर उनके सपनों को साकार करेंगे इस होसार पर महानगर अध्याश जावल इसलाम, अकलेश यादो, जितेंद यादो, बिंदा देवी, शकुंतला देवी, सुमन पासवान, धर्मेंद यादो, विक्की निशास सहित, अनपदादिकारी और कारकरता मौजूद रहे इस समंद में गोरकपुन ने उससे बात करते हुए पार्टी के जिराध्यश नगीना परसास सानी ने कहा रहे समयते बात करते हुए भा्टी के जिराध्यश ने गनपदाद और करते हुए विक्रता करते हुए अनिशी आमर् nies tocha मैं करत आते हुए चाल बना पम sole गcular Appe захई करते हुए बना क्वें लिक्रतमार्टी के जिराध्यश कन परिफें सिरमत्यल pogstyle आते भारती रायनीट के महापुरोष सरडार बल्लब भाई पटेल जो की भारत रहतों थे जिनका जन्म 80 सक्टूबर 1885 में हुआ था उनका देहाव साल 1950 में हुआ था आजाद भारत के प्रथम देश के वह पढ़ान मंत्री और गहें मंत्री रहे हैं उन्होंने हमेशा ही लोगों क जोड़ने का काम किया है देश की रायनीन में जो भी खराव रहा है उसको जोड़ने का काम सरडार बल्लब भाई पटेल ने किया है आज उनके जैन्री पर हम लोग समाजवादी पार्टी के राष्टी अदेश मानने अखले स्यादव जी के नेदेश पर आज गोरकपुर के इस प्रतिमा पर माल्यापर कर सद्दा सुमनर्पित कर रहे हैं और हम लोग समाजवादी लोग उनके अधूरे सबने को पूरा कामने के लिए कर संकल पेता हैं